अजरत इसा एक दिवस जंगल माती जता हता, तेना असाबो तेनी साथे हता, रस्ता मा तेवो ने बाग मड़े, रस्ता मा तेवो ने सामे बाग मड़े, छता तेवो आगर चाल्या, रस्ता मा एक जनावर ने मरे लुजोई, रस्ता मा एक जनावर ने मरे लुजोई, रस्ता म परियो कितला दिल सो बात एक मानस तेने सामें अमड़यो तेने जोई ने हजरत इसा सवाग से नाठा अने विजे रसे धरे गया असा बोय पूछियो कि साहिव तम्हें वागती न डरिया अने इंसां ती क्यम डरी ने नासी गया अगरत इसाय जवाब आपयो कि ते मानस मूरक नादान हतो तेनो दिल शाई जवू हतू मारा फर्मान ती मोहेला जिवता थाए छे पर नादान मानस ने मारा फर्मान असर करता नती सर्वे कोई मारा फर्मान माने छे परंतो नादान मूरक मारा फर्मान मानतो नती तेती हू नासी गयो आ उपर थी हाजरी माने फर्मा विवू कि नादान दीन मों दुश्मन छे पर्मान नहीं ध्यान मा लिए ते मूरक नादान छे पर्मान न सामड़े ते नादान छे तमे घणा मान छो मोमन छो तमने पोता ने वाज़त छे जो पोता नो दिल पाग राखो बीमार हुए ते बदन पाग राखे तमने जखम ठैव हुए ते जोक्सी करी मलम पटा करो छो सल्वार पर्मान मौला के ये फर्मान हम सुनते रहते हैं जिस तरह बैतम चाल के फर्मान भी पड़े गए और मौला के फर्मान भी पड़े गए और ये फर्मान भी हमने पड़ा तो इसके अंदर मौला फर्माते हैं कि इसा पेगंबर की एक मिसाल दिये है इस्टाडिंग पर्मान भी ये जामनगर तारिक 6-4-9 सो का फर्मान है कि हजरत इसा एक दिवस जंगल माती जता हाता तेना असाबो तेनी साथे हैता रस्तामा देओने वाग सामें मर्यो चता जो आगर चालिया रस्तामा एक जानवर ने मर लू जो ही हजरत इसा दौा फर्मावी तेने जिलता करिया यहने इसा पेगंबर में इतनी ताकत थी कि मौला इसकी तारिफ करते हैं कि वाग से भी वो डरते नहीं थे और मरे हुए को जिन्दा करते थे वो खुबी इसा पेगंबर में कैसे आई पेगंबर तो बहुत हुए एक लाख और चोविस अजार पेगंबर हुए जिसमें से दो पेगंबर को अपने रूर की मुलापाट हुई हजरत उसा और रबस थे जुसरे पेगंबर थे वो भी अल्लाइब का पेगंबर को पहुचाते थे मुला का जो मैंगर जो हिजायत का काम है हुए स्वारा करते थे एक लाख चोविसफ़ा वड़ाये तो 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 जुस्वा बहुत और पेगंबर आखी मगर मौला ने यहां इसा पेगंबर को यार्ट किया और इसा पेगंबर को यार्ट किया जाम नगर की जमाद के पास यह एक समझने की बात है कि मौला हमको कितना उंचा ले जाना जाते हैं मौला रोहानियत की शरीयत नहीं बताते हैं रोहानियत की तरीकत नहीं बताते हैं वो शर्यात हाथ पाउं दोने वाली ही वो तो बात अलग है उसकी तो बात ही छोड़ी है लेकिन रोहानियत की शर्यात जो है न वो दौा और बसोन है ये तो दो चीज़ की बात नहीं करते हैं, डारेक्क मौला बन् cinnamon की बात दो तो इस्सा प्रेगंबर अपने असाबहु सो जा रहे थे शाथ में तो सामने वाग मिला उसे नहीं दरे अपर इंसान को वाग को क्या पता के ये इस्सा प्रेगंबर लेकिन इंसान के अंदर जब हकीकत आती है न तो वाग होगे, शीम होगे, ना कितना भी डेंजरस जानवर होगे उसके उपर उसकी रूप का इतना असर पड़ता है कि उसकी जो हैवानित है वो उसके से निकल जाती इस तरह पीर सद्गूर नूर जंगा में जब गिनान बोलते थे तो उनके आवाज में वो ताफिर थी कि शेर और बक्री साथ में बेखते थे गिनान सुनते थे इतना हमारे रूप में भी इतनी ताकत है कि अगर हम मौला का फर्मान माने और जस तरह मौला हमको रास्था दिखाते हैं उस तरह अगर चले चुंकर यह नूर की रोश्मी है प्रमान की बात ऐसी है कि हमारे पास वो आँखें नहीं है वो आमाल नहीं है वरना हम फर्मान बोलने के साथ पना हो जा रखी है कि हम फर्मान बोले और पेरेग्राफ पूरा नहीं होए इससे पहले हम पना हो जाए ऐसी ये गुदाई इलम की ताकत है कि जिसके लिए पीरों ने फर्माया कि लाख दारोड या भी मले लाखो करोडो पीर और प्रेगंबर होए लाखो करोडो अइसे उड़ने वाले होए जो आपके सामने अबादत करे और इसे उड़ जाए गदन के साथ ऐसा आदमे भी आपको उपर नहीं ले जा सकता है, ऐसे शक्ती नहीं दे सकता है क्यों? कि मुला ने फर्माया कि आ बगर के पेलो बगर कोई दमोंने दारी जनार में थी, दमने दारी जनार भूंच हूँ मुंच हूँ, याने मुर्तजा अली का नूरानी सरुप एक नूरानी दर्या है एक जाहरी सरुप तो मुला हमको अपनी नूर की रहमस्त में जहर में जनम दिया तो हम पेचानते हैं कि ये शाकरीम हाजरी मां, तुद दिन दुनिया का मालिक है ये हमारा रोजी देने वाला, हमको चलाने वाला, हमको फिलाने वाला, हमको पिलाने वाला, हमको इज़त आबरू देने वाला सब कुछ ये है, अगर हमारी दौा और दस्वन चोकी है, तो हमारे इमान ने इतनी रुशनी आती है दुआ और दस्वान की भी बहुत बड़ी परकत है लेकिन इलम और अबादत की बात ऐसी है कि अगर इलम हमारा रूर तक पहुंच जाए दिल तक पहुंच जाए मौला ने फर्माए कि मेरे फर्मान से मरे हुए जिन्दा होते है और इस्वा पेगंबर का भी ये दाखला दिया कि इस्वा पेगंबर ने कहा कि मेरे फर्मान से मरे हुए जिन्दे होते हैं लेकिन इस एक नादान इंसान को देख के मैं भाग गया भाग को देख के बादे नहीं और मरे हुए को जिन्दा कर दिया मरे हुए को जिंदा कर दिया लेकिन एक नादान जिसे आदमी को देख के बाग गए ये बात बोट समझने की है कि हम हर आदमी से बेस करने लग जाते जो आदमी कुछ हकीकत रखता हो कुछ नोलेज रखता हो कुछ दर्मी हो कुछ इमानी हो उसके पास आप रोहानियत की बात कर सकते हैं लेकिन जो आदमे को मौला पर बरुसा नहीं हो या अपने आप पर बरुसा नहीं हो या उसके दिल में दलीले हो इसके सामने आप गिनान की माहिना और फर्मान की यह वह से चीज़ें आप रोहानियत की बोलेंगे तो वो ऐसी आप को छोट लगाएगा आपके इमान को फ्रकkę लग जाएगी आपके इमान हिल जाएगी तो मौला यह अंशी लिए फर्मान में ईसा पेगंबर की और नदान की जाईल की नदान यह जिसको रोहानित का नोलेज नहीं है बले दर्मी है तो क्या है, लेकिन इलम नहीं है तो नादान। मुला नहीं फरमाया। मारा वस्ते गड़ी मेंनत्च हैं किस को फर्माते हैं। पुरी जमात बेठी हुई है। ऐसा नहीं कोई नादानों को गठ़ा करके मौला भोलते है। पुरी जमाद बेखी हुई है और जमाद के बीच में मौला आके यह फर्मान करते हैं कि मारावस्ते गणी मेनत चे यह शिकायत है मौला को हमारी कि आमाजी दाना नहीं हुए हम अपने इलम में इतने हुशाह नहीं हुए इसलिए मौला ने फर्माया कि मारा वस्त गणी मेंट से बेल भी केम राजी था, इलम नहीं है मैं कैसे इसको राजी करूँ इलम है वो आंथ है फर्मान है ये एक नूरानी आंथ है नूरानी रोशनी है इसके अंदर वो रास्ता है जो आत्मी हजारों साल अबादत करके और मेनत करे तो इसको नहीं मिल सकता है जो रास्ता मौला ने इसमें बताया है लेकिन हमारे को इस चीज़ की गदर हम फर्मान को उठाते भी नहीं हम फर्मान को इतने प्रेम से और इतनी मौबत से पढ़ते भी नहीं क्यों कि हमको ऐसा है कि सब मौला करे मौला के ऊपर छोड़ को बस मौला करेंगा मौला करेंगा मौला करेंगा हमारी आलब यह है एक हाथ को तवे का काडलास लेके हाथों में काराट लेके तवे की जो काराट होती है उसको लेके हाथ में मलते हैं और सफेद कपड़ा लेते हैं और उस सफेद कपड़े को हाथों में मलते हैं और आँखे बंग करके बोलते हैं मौला काला नहीं करना, मौला काला नहीं करना, मौला काला नहीं करना काला तो होएगा जब आपने अपने हाथ काला किये काले किये हैं और काला आप रड़ रहे हैं तो मुला के पास भी जादू है मुला तो फर्माते हैं तो काला नहीं करो और सफ़ेद कपड़ा रखो के तो काला नहीं होएगा बीजिन आप कालास लेको सक्षफ़ कपड़ा लेको लेंगे तो काला तो ऊगा, इसी तरह हम अगर कहना नहीं मानें दो कहोजात नहीं मैंहों आपक होजा जाता है, हमोला क 허락 कर दो ही च्रह। विजिए तो रह्मत आयगी, रह्मत ऐसे नहीं हए! मुला ने फर्माया कि हमारी द्वा जे वो हिम्मद बड़ा चे तेवने काम आवे चाए। मुँ मारा दिल की तम उने द्वा करूए। द्वा तो मैं करता हूँ। लेकिन आप भीमार होएंगे और मुला आप कहेंगे मुला द्वा करे तो ठीक हो जाओं ऐसा नहीं। क्या आजाद है। मैं पूचाता है राम आजाद हो जाओं। इस तरह इसा पेगंबर आजाद हुए। आप सब इसा पेगंबर जिससे बन जाए। और ये भी मुला ने इसा पेगंबर का हावाला दिया फर्मान में। कि इसा हकीकती है तो उसे खुदा नो करना से है। तो आप नहीं हो सकते हैं। लेकिन आपको नहीं होना है। खाना तयार है आपको खाना नहीं। पानी के पास मुला ले जाते हैं लेकिन पानी आपको पीना नहीं। आप कहेंगे मुला प्यास में पुढ बूख जायू आप कहने। ऐसा मुला जादु करें कि पानी में पुढ मुठो बूख में चला जाआ। मुलाइ फिती हला एक मुला फर्माते हैं कि मगराव को मुलाकात के लिए मैं आपको बुलाता हूँ लेकिन आम कैसे ने, आम तो बिस्त्रे पे पड़े उगे, हम तो नहीं आएंगे, मुलाकाद करनी होए तो आप आओ, अगर मुला आवे भी तो हम स्वे पड़े, क्योंकि मुला ने फर्माया कि मैं आपको आता हूं उठाने की, लेकिन फिर भी आप नहीं उठते, के तमे एवी गफलत नी उंग मा पड़े लाचो के तो अपना आवाज पर सांबरता न थी, सुतेला मानत ने जेम उठाडवा मावे तेम हमों तमोंने जगाई ची, ये इमान चाहिए हमारा, कि ये बोल मुला के जो है न वो अभी चल है, और मुला एक एक मुमिन्त उठा सकता एक टाइम में सर्वे शक्ति मान, अली अनन्त अनन्त एक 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 पास, एक एक रोहानी बच्चे के पास जा सकता, अली अनन्त एंजो सांच, अनन्त एंजो अन्त तो ही जा सकता, अगर हमको इस फर्मान पे एमान होगे, और हम उठते होगे तीन बज़े, तो हम इस फर् इसका बोल अभी चल है कि नहीं। यह हमारे दिल की पाकाई होए तो हम देखें। यह ठीकत है कि तमें इभी गफलत नी उंग मां पड़ेला चो के तोपना आवास प्रम संबड़ता नती। सुतेला मानत ने जे उठारवा मांवे। यह ऐसे उठाता है। ऐसे उठाता है। ऐसे भी नहीं कि अभी उठो उठो ऐसा ने। सुतेला मानत ने जे जगारवा मांवे। यह अमों तमों ने जगारी चें। साली जगारता नती। आच्छो मौला केचे कि उसमों कम उठो तमों के। तो भी मैं उससे खुश नहीं हूंगा क्यूंके मेरी अबादत का वजन उससे जगादा है। तो उठो अबादत मां मश्कूल था। भूलो नहीं इतरावागानी अबादत मां गणूंच फायदों से। एक तरफ अपसी दुनिया नो माल अन्य बीजी तरफ अबादत है। यह वो अबादत मूंचे खुल वेड़े। कितने आते हैं। आप देखें कितने आते हैं बेदूर चालों। हर एक चालों नहीं आप चेटरने के लिए जाएं। पाईट परसंद घ्यान भी नहीं आता है। कैसी हमारी आलत है। कि हम फर्मान को भी नहीं सुंते हैं। हमको आजाद भी नहीं होना है। कुछ उपना भी नहीं। कहां जाना है। कि लग चुरासी ना फेरा, जीवड़े हाथे मांगें ने लिता ऐ। हम मांग रहेंगा मुला, लज 84 के फेरे में जनल मरणों बले बेज़ देगा, बंगी नहीं करेंगा, इसी दुनिया का भी मिलेंगी, इसी अच्छी नीद आती है, इसे मज़े के प्लेट मुला आपने दिये है, ऐसे एर कंडिशन, ऐसे पंक्ते है, इसे नीद खराप नहीं हो अगर हम ये फर्मान से चलते नहीं है, तो हमारा दूसरा जवाब तो यह है, अगर हमारे दिल में ये फर्मान उतर जावे, तो हम जाग जागें, तीन बज़े के बार, मुला भी नहीं सोता है, मुमिन भी नहीं सोता है, कि जो मुमन होकर नाचिंद से सोवे जो मुमन होकर नाचिंद सोवे ते अली ना दिदार किम करी जो इसको फिकर नहीं है दिदार की तो मुला का दिदार किसे देखेगा हूँ तो मुला फरमाते हैं कि मेरे दिल से मैं दौा करता हूँ ये द्वा भी करता हूं, कौन द्वा करें? एक द्वा आप सोचो, दुनिया में बड़े में बड़ी द्वा तीन जगा से मिलती है, तीन जगा, एक मा और बाप, जब उसकी हम अच्छी खिजमत करें, उसका काइना माने, उसकी बराबर फैर भी करें, तो जब मा और बाप मेरे कलेजे से, ये माबाप की द्वा होती है, दूसरी द्वा, गत के अंदर जब मुखी और काम्रे जो है, वो द्वा करते हैं, खाना मना, ये मौला के तरस से द्वा आती है, तो जो गत की द्वा है ना, जमात का निए, ये माबाप से बड़ी है, लेकिन तीसरी चीज है, तो तुद्धावन दानी मुला मुर्तजा आलिया आके दौा करें तो ये इतनी बड़ी चीज है कि मुला अपने मुख से मुला तो बोलते हैं कि मैं जो बोलो हो जाता है लेकिन फिर भी मैं आप तो दौा करता हूँ ये रस्ता मुला में सब के लिए एक रखा है एक ही इंसाफ है मौला के पास ऐसो तुचावे तो सब को नूर में मिला सकता लेकि मौला ने को खाए मैंने जो रस्ता बनाया उस राख पर से आओ और मैं आपको दूआ भी देता हूँ मारा दिल की तब मौने दूआ करूचू कुदाया थे हो ना दिल मैवी ताकत बख्ष के आजाद है हकीकती था है कि देखो आजाद होएंगे तो उसके लिए दूसरा कंडिशन है आपको हकीकती होना पड़े हो हकीकती कैसा इसा हकीकती है तो से खुदा मफना है हकीकति मिन्स आपके दिल में से दुनिया निकल जाए तो आपको हकीकत दिखने में आए कि मैं क्या हूँ मैं क्या हूँ खालिक कौन से मखलुक कौन से खालिक और मखलुक आपके अंदर आपको पता चले कि खालिक भी मैं हूँ मखलुक भी मैं हूँ खालिक हमारे से दूर है मखलुक में खालिक है खालिक में मखलुक है जिस तरह सूरज आप देख रहे हैं सूरज जो है इसकी किर्ज ने नीचे आती है तो हम उसको दूब कहते हैं अगर सूरज चला जाए तो ये दूब रहेगी उस तरह मौला ना हो तो हम भी ना हो जाएं ये किरन हमारे अंदर है मौला की लेकिन हम किरन को सूरज नहीं बोलते हैं हम बोलते हैं ये दूप है आते कहां से सब्सक्ति मौला की है जो हमारे अंदर आती है और हम मौला से मांगते हैं तो मुला आमको रस्ता दिखा दिखा देंगे, आजार था है, हखिकती था है, यानि आप हकिकती हो जाओ, वलत काम को आप दूर करो, अच्छे काम को अपने दिल में दे लो, फिर तीसरी दूर मुला ने फर्माई, कि खराबी थी दूर बागे, खराबी क्या है, ये दुनिया जो है, ये माया है दुनिया की जो, ये तो हमारे शामने खड़ी हुई है, हमारा ध्यान उसूल और मगज पर नहीं है, एक छीटा है, दुसरा मगज, बदन है ये छीटा है, मगज है, रू है, रू कर अगर ख्याल हो रहे, तो रू के लिए आपको इश्क पैदा होए, ये जो मेरी वज़े से केद में है, दुखी है, मौला ने फर्माया, तुमारा रू बदन में है, वो केद खाने में है, मौमन को वाजब और लाजम है, ये रू को केद खाने में से बाहर निकाल कर अच्छी जगा पर ये बेला काम, इतना काम करो, फिर आपको अबादत करने की जरूत नहीं है, तो इबादत तो रू करते है, असल से बुज़ा तो रू को होना है, आपको क्या होना, आप सरफ इतना ये है कि एक पक्षी पिंजरे में इसका दर्वादा कोल दो, मौमन में वाजब तो लाजम छे, कि रू ने केद खाना माते काणी, केद खाने में ज़क अखुल जावे तो निकल जावे, तारी जगिया मारा की, खराबिती दूर है, खराबिती दूर होगे, तो आपका केद खाना तुलेगा, रसकों सवडों पकड़े, एक सवडा दुसरा आउडा, एक सीधा रास्ता, दुसरा तेडा रास्ता, अगर इलम को नहीं उठाएंग तो वो टेडा रास्ता मिलेगा, इलम है वो शाट कची, यह हम उठाते नहीं, इसको यह नहीं पढ़ते ही, अगर हम इसको पढ़ते होगे, तो एक-एक फरमान हम ऐसा, एक फरमान कोई बोले, उसको दुसरा फरमान सामने देवे, और एक-एक फरमान से हम बात करे, एक आज 집न देवे, बोले दुसरा, दुसरा फरमान में वाला फरमान की बुंच-उनज बुंच बुंच हो जा रहे, लकीन हम इतने धर होते हैं, फरमान से ठाहते हैं, यह खराअं में है, दुनिया की खराअं आड यहां, यह आडियाएते हैं वुला नहीं फर्मान ध्यानमा नहीं लिये तो मुरख नादान चे धर्मी को बोलते हैं धर्मी को अबादती को दसुंदी को फर्मान ध्यानमा नहीं लिये तो मुरख नादान चे नादान दीन नो दुश्मन चे यहां मुला ने फर्माया कि मैं दूआ करता हूं कि तुम आजाद हो जाओ, हकीकती हो जाओ, ख्राबी से दूर रहो जाओ, रस्ता सिधा पकड़ो जाने, फर्मान से आओ, मुमन सोई जो सब मरं जाने, इलम रासर लेगा, इलम की रोश्वी में चलता है, इलम की रोश्वी से बाहर गया तो फत्रा है, यह बेल्मी के मिला जीता है, अकिकत ने फकर तो न थी, अकिकत ने जोईती नसी मुलब हो, जो अ हकिकत ही नसी था वह बेर, हकिकत ही नसी था ओ इलम ने चोड़िया, पर जो हकिकत मेह दली। यह रास्ते चल्या है, फिर मुला ने आवाला दिया, फिढोे मांगर इसां, सददि, फिरुफु शमंकि, मुला ना रूमी, नसर्थुषु, रस्त्रुफू, शलमांतारस्तु ते हकिकत ना रखता उपर थी, उनकी श्याल और उनकी सोच और उनका ध्यान बदन पर नहीं था, अपने रूपर था, जे वो तियां पोँचिया ते पोता ना रूप ना दोस्त था, रूप ना आशक हता, रूप का रूप तो यह रुवान इलम है, अगर रुवान इलम को आप नहीं बढ़ेंगे, नहीं समझेंगे, तो इसकी समझ रूप को जीर होगे, किसे मिलेगे, मुला ने फ़र्माये, मेरे फर्मान पर दो बंटा ख्याल करें, कौन करें, इतना इमान होगे, इतना इश्क होगे, रूपा, इसको ख्याल होगे तो करें, और सत के लिए टाइम है, दुनिया की हर बातों के लिए हमारे पास टाइम है, सुरुफ इलम पढ़ने के लिए टा पेघादे बेजिस तरह मुला फरमाते हैं, कि ईसवा पेगमबर के गोल से मरे हुए जिंदे होते थे. तो एक तो मरा हुआ आदमी जो मर जाता है, वो जिंदा होता है. बुसरा ये है, दिल जो हमारा है, इसको इलम नहीं मिलता है, इससे हिलर भरूं भी हमारा है. प्रेट जागेगा, इलम से जिन्दा होएगा, इलम है उसको जिन्दा करता है, तो मौला ने यहां दौा फर्माई कि सिदो रस्तो फखरे, और सवर रस्ते जाले, सवरा रस्ता है और फर्माई, खुदाया त्यो ने दिल मैवी ताकत पर, खुदाया त्यो ने हकिकती आंखो ये लिए पनाए बाद में हकीकति आँखें हमारी हो, इसकेलिए दौा फरमाते हैं, अन्षी आँखें हो मिन्स करें हैं, ये जिस तरा आँखें बंद करें हखीकति है तो वहा हकीकत वो रोश्ट हो जाती है। लेकिन मुला फरमाते हैं कि आप बंदगी में भी नहीं बेटो। बगर बंदगी में बेटें आपकी आँखें खुली हो। और आपको सब जगा पे नूर नूर गोश्टी रोश्टी मोड़ा। हकीकती आपको बख्ष। यानि मुला फरमाते हैं हम जहां देखते हैं ऐसा नहीं फरमाते हैं मैं अबादत देखता हूं। जहां देखते हैं वहां रूर दोस्ट को देखते हैं। तुम इंसान को देखते हैं तो इंसान की शकल दिखने में आते हैं। आज, पाउं, मौ, आँकें बगेर दिखने में आता, रूप दिखने में आता, तुम रूप को देखने है कि तज्वीज करो, तुम कोशिश करो, यह अकिकती हो जा रे, तो हकिकत में उसके नतर आता, यह द्वा मुलाग फर्माए कि आँ द्वा सग्री द्वाओ करता वधार पर आमारी द्वा जेओ, हिम्मत वाड़ाचे तेवों में सामावेचे, हिम्मत वाड़ावना रूप जल्दी ती दर्यामा मणी जाएचे, अजर दिखता जवाब आपेओ, के ते मानस मूरक हतो, तेनू दिल शाई जेओ हतो, मारा फर्मान ती मोयला जित्ता थाएचे, पन नादान मानते मारा फर्मान असर करता न थी, सर्वे कोई मारा फर्मान माने चे, पन तू नादान मुरक मारा फर्मान मानतो न थी, जे थी हूँ नाची गयो, पिरिसा पेगंबर ने उसको समझ लिया, कि ये आदमी मेरा कैना तो नहीं मानेगा, लेकिन ये मेरा सामना करेग मुझे भी जो है मुफसान को चाएगा। इसे दोड के भाग गए। और सीधा घर चलेगे। दूसरे दिन असराब मिले को उनको ये कहा। ये नादान था। और नादान से भाग जाना अच्छा है। मुझे नादान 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 ख्याल उसूल याने मगज़ पर हो, मगज़ है वो रू है, छिटा है वो बदन है, आपका रू अगर मगज़ पर होगा, रू आपको याद होगा, तो रू के लिए आप कुछ करेंगे, रू को क्या चाहिए?